अगर आप यह जो Sunday analysis वीडियो अगर आप इनको follow करते हैं जिसमें हम कुछ stocks के analysis करते हैं next week के लिए तो आपको definitely पता है कि मुझे बिल्कुल यह plain charts पसंद है plain chart के साथ सिर्फ और सिर्फ मैं 2-3 indicators यूज करता हूँ जो कि मैं बिल्कुल confirmation के लिए यूज करता हूँ बाकी सिर्फ और सिर्फ price को मैं follow करता हूँ तो कौन से वो 2-3 indicators है जो कि आपको useful होंगे swing trading के लिए वो जानेंगे आज की video में वीडियो को लास से देखना कौन से इंडिकेटर से और कैसे उनको मैं यूज करता हूँ कैसे आपको यूज करना चाहिए वो detail में देखेंगे So first indicator जो कि मैं सबसे जादे यूज करता हूँ that is 200 का exponential moving average अगर आप मुझे follow करते है कुछ दिनों से आपको definitely पता है जब भी मैं swing trading के लिए चार्ड की analysis करता हूँ मेरे चार्ड पर ये 200 का moving average हमेशा आपको दिखेगा Now 200 का moving average में कैसी उज करता हूँ वो मैं आपको बताता हूँ 200 का moving average assets को important मतलब different नहीं है लेकिन हाँ जो भी moving average होते हैं जो important होते हैं जैसे कि 20, 50, 100 और 200 ये 4 important moving average होते हैं जिसको stocks generally follow करते हैं ठीक है तो इसमें से कौन सा stock follow कर रहा है कौन सा moving average वो चीज़ आपको देखना पड़ेगा सबसे पहले दूसरी चीज़ सारे moving average आपको यूज करने के बिल्कुल जरूरत नहीं आप कुछ stocks को पकर सकते हैं जो की particularly 200 को follow करते हैं या फिर आप कुछ stocks को पकर सकते हैं जो की 20 moving average को follow करते हैं या फिर किसी भी 1 moving average को follow करते हैं ठीक है जैसे कि अगर आप यहाँ पे chart पे मेरे देखेंगे तो मेरे पास यहाँ पर 4 moving average मैंने लगा के रखे हुए यह है 200 का moving average उसके बाद यह 100 फिर यह 50 और यह आपका 20 moving average यह stock ध्यान सा अगर आप देखेंगे तो कौन से moving average को सबसे जादे follow करता है this is 100 moving average देखो वैसे आप बोलेंगे तो 20 से भी कभी कोई bounce लेता है हमे ट्रेड कर रहा है तो जब भी stock 100 moving average पर आता है उसको आपको buy करना होता है यह चीज़ आपको कैसे पता चलता है देखें stock के जो पुराने history होती है उससे आपको पता चलता है एक बार आपने यहाँ देख लिया कि price 100 moving average से यहाँ पर bounce कर रहा था second time यहाँ फिर bounce किया था तो आपको जब भी यह third time, fourth time, fifth time, जब भी यह 100 moving average पर मिलता है वहाँ पर आपको एक उपर के side momentum मिलता है तो वह चीज़ आपको catch करना पड़ता है यह चीज़ हर एक stock के लिए totally different हो सकती है कोई stock सिर्फ और सिर्फ 20 को follow करेगा जो की highly uptrend में है कोई stock 100 को follow करेगा कोई stocks जो की थो 200 का moving average पर support लेते हैं ठीक है तो वह ची stock के behavior से आपको पता चल सकता है ठीक है हर stock का अपना अलग moving average होता है कुछ 20 कुछ 50 कुछ 100 और कुछ 200 को follow करते हैं मैं personally वह stock देखता हूं जो की 200 moving average के आसपर support ले रहे हो इसमें क्योंकि चांसे थोड़े से बढ़ जाते है momentum के दूसरी चीज़ आपको यहां पर risk reward बहुत अच्छा मिल जाता है क्योंकि जो 200 का moving average होता है वो एक एसा यह में होता है जिसके नीचे हम जो trend को broader trend को bearish मानते हैं इसके उपर भॉदर प्रदर्टेर्ट को बुलिश मानते हैं, क्योंकि जो 200 moving average होता है, आप यह कह सकते हैं कि पूरे एक साल का moving average होता है, जो 20 moving average होता है, वो एक महीने का moving average होता है, क्योंकि एक महीने में 20 से 21 trading trades होते हैं, तो 20 moving average, 21 moving average, 22 moving average, यह जो सारे moving average होते हैं, वो एक महीने का moving average होते हैं, soldate कर रहा है उसके बाद यहां पर breakout आपको मिलता है तो मैं ऐसे stocks generally आपको recommend करता हूँ या फिर मैं खुद इस पर trade करना पशंद करता हूँ ठीक है तो यह एक तरीका होगे उसको use करने का बागे बहुत सारे तरीके होते हैं मैं personally यह follow करता हूँ जो भी stocks 200 का moving average पर support ले रहे होते हैं उनको मैं trade कर सकता हूँ या फिर दूसरी चीज stock filtration के लिए भी इसको follow करते हैं जैसे कि कोई भी stock अगर 200 का moving average के ऊपर trade कर रहा है और वहां पर आपको कोई भी pattern देखता है कोई भी आपको triangle pattern देखा उसका breakout मिलता है तो आप definitely इसको trade कर सकते हैं अगर 200 का moving average के नीचे आपको कोई pattern देखता है bullish pattern भी तो आप इसको avoid करेंगे इससे आपको फायदा क्या होता है जो bullish patterns 200 का moving average के नीचे बनते हैं कई बार वहां से reverse कर जाते है 200 का moving average पर resistance लेके तो इस चीज़ का थोड़ा सा आपको benefit यहाँ पर मिल सकता है ठीक है तो पहला indicator हो गया हमारा moving average exponential moving average second indicator जो कि मैं use करना पसंद करता हूँ swing trading के लिए that is RSI relative strength index अगर आप RSI use करते हैं तो इसको आपको पता है कि दो तरीके से use करते हैं एक तो ओ गया आपका band का जैसे कि लेट से आपने 40 60 use कर लिया अगर 60 को उपर जाता है तो bullish अगर 40 के नीचे जाता है तो bearish दूसरी चीज़ होती है RSI divergence RSI divergence तो यह दो तरीके होते है RSI को use करने करें मैं personally RSI divergence को जादी use करता हूँ और इसको मैं सिर्फ और सिर्फ confirmation के लिए करता हूँ कैसे मैं आपको अभी बताता हूँ let's say कि हम यहाँ पे एक indicator plot करेंगे that is RSI relative strength index okay यहाँ पे setting में थोड़े इसको changes करेंगे जैसे कि यहाँ पे 70 है इसको हम यहाँ पे 60 करेंगे दूसरी चीज़ यहाँ पे 30 है इसको हमें 40 रखना है और middle band को हम यहाँ पे off कर देंगे हमें यहाँ पे moving average नहीं चाहिए और इसको हम थोड़ा सा bold कर लेंगे okay now देखो price जब भी एक double bottom या फिर double top बनाता है न तो वहाँ पे हमें RSI का confirmation की जरुवत लगती है जैसे कि यहाँ पे price बहुत दिनों से यह एक downtrend में था ठीक है उसके बाद यहाँ पे आपको एक bottom मिलता है price एक bounce लेता है वापिस नीचे आया दूसरा bottom आपको यहाँ मिला उसके बाद फिर से price यहाँ पे bounce लेता है तो यह इसकी निकलाएन है यह यहाँ पे break होती है अब price अगर आप देखेंगे तो एक clear downtrend में यह जो 20 के moving average है इसके भी पे कुछ ने कुछ volume activity हो रही है और यहाँ पे accumulation बन रहा है तो जैसे यहाँ पे neckline का breakout होता है कुछ quantity आप यहाँ डाल सकते है वापिस जैसे यहाँ पर price section आपको bullish दिखते जाए कुछ quantity add कीज़े जैसे आपको ऊपर दिखते जाए कुछ quantity आप add कर सकते है तो यह सारी करते हैं तो मैं आपको recommend नहीं करूँगा यह सारी चीज़े जादे यूज़ करने के लिए हाँ confirmation के लिए आपको चाहिए तो कभी कभी कर सकते हैं लेकर intraday में सिर्फ और सिर्फ price sufficient होता है because बहुत ही छोड़े time frame के लिए trade होता है तो उसमें जादे आपको ज़रूद नहीं पड़ती है स्विंग के लिए क्या होता है कि आप दो हपते तीन हपते एक मेहने के लिए hold करते हैं उस चीज़ को तो आप वहाँ पे थोड़ा सी चीज़ों को देख सकते हैं ठीक है now third indicator जो कि हम swing trading के लिए use करेंगे that is volume अब volume एक ऐसी चीज़ है जो कि बिल्कुल ही इसको आप indicator बोल भी नहीं सकते है मतलब कि यह candle के साथ-साथ बनती इसमें जो भी participations होती है जो buying होती जो selling होती है वह आपको directly वहाँ पर indicate करता है तो एक तो होती है candle की size मतलब कि अगर candle बहुत बड़ी बनी है तो यहाँ पर आपको obviously पता है 90% time पे volume high होता है दूसरी चीज़ आप directly volume को भी चेक कर सकते हैं यहाँ पर हम volume search करेंगे तो यह हमारे पास volume के candles आ आता है कि वहाँ पर volume high होगा या फिर low होगा तो आप यहाँ पर volume use कर सकते हैं आप अगर मुझसे पूछोगे तो मैं आपको हर एक candle को डेख के definitely बता दूगा कि किसमे volume जादे है किसमे कम है जो भी बड़ी candles होती है वहाँ पर आपको volume high मिलेगा ही मिलेगा confusion कहाँ पर होगा जैसी कि ये candle है second candle यहाँ पर जो दिखरी है आप इसमें देखो कितनी huge volume है लेकिन candle बहुत चोटी है तो कई बार जब धीरे-धीरे unloading होती है जो stocks की जो भी price है उसमें तो candle वहाँ पर चोटी बनती है तो उससे आपको confusion होगा बाट यहाँ पर volume बिल्कुल ही clear दिख जाता है इसे candle पर आपको huge volume मिली थे उसके बाद से directly वह downtrend में आगे हैं आपिस से ठीक है तो volume का confirmation चाहे आप breakout trade कर रहे हो चाहे कुछ भी trade कर रहे हो जैसे कि मैं यहाँ पर यहाँ पर प्राइस इस पर support ले रहा है काफी दिनों से अगर इसके उपर निकलेगा तो हम यहाँ पर क्या देखेंगे एक तो candle close होनी चाहिए दूसरा यहाँ पर एक बड़ी green candle होनी चाहिए नौ यहाँ पर कुछ लोग कंफ्यूज होती है कि अगर यहाँ पर green candle बड़ी नहीं आती है मतलब कि volume में तब क्या हम यहाँ पर trade नहीं लेंगे लेकिन हमारी जो quantity होगी वो हमारा 50% हो जा डाल दी अगर यहाँ पर volume huge है जैसे कि यह volume जैसे कि यह volume तो यहाँ पर हम full quantity डाल सकते हैं नहीं तो अगर volume कम है तो हम कुछ quantity डाल के wait करेंगे उसके बाद देखेंगे कि अगर stop loss hit होता है तो हमारा 50% quantity में होगा और अगर price वापिस से घूम के यहाँ पर reduce करने आता है फिर बोड़ा सा simple लखने के कोशिश करता हूँ और वही चीज में आपको सिखाता हूँ चीजों को बहुत जादे complicated करने के जरूत नहीं simple चीजों से भी पैसा बनता है बस वही है कि आपको regularly follow करना पड़ेगा ठीक है तो यह तीन indicators है जो कि मैं swing trading के लिए personally use करता हूँ और आपको में topics या फिर जो content है वो provide कर पा हूँ ठीक है अगर आपको वीडियो अच्छा लगा डेफिनिटी वीडियो को like कीजिए that's it for today thanks for watching